हे गाइस, आज हम देखेंगे ब्लड प्रेशर, उसके बारे में हम पढ़ेंगे डिटेल में, यानी कि जिसको हिंदी में उच्च रक्तचाप यानी कि high blood pressure कहते हैं। तो ब्लड प्रेशर और high blood pressure और उसके स्टेजेस, उनके कारण, उनके लक्षण, उनके इलाज, क्या इलाज किया जाना चाहिए, या फिर जब high blood pressure control नहीं होता है तो उससे क्या जोखिम होते हैं, यानी कि जो कॉम्प्लिकेशन आते हैं, या उससे कैसे हम बचाव कर सकते हैं, प्रिवेंशन जिसे बोलते हैं, कौन सी ऐसी मेडिकेशन लेनी होती हैं, या फिर हम कुछ ऐसे घरेलू उपाय भी होते हैं जिससे कि मेडि ये जो हाइपरटेंशन होता है इसको कंट्रोल किया जा सकता है। तो इन्हीं सब इन सभी के विषय में हम आज देखेंगे। तो जो पहली बार इस चैनल में आए हैं और पहली बार वीडियो देख रहे हैं Mind Heist Nursing की, तो उनसे रिक्वेस्ट है कि उसको सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दें, जिससे कि जो भी वीडियोज़ इसमें अपलोड की जाती हैं इसी तरीके की वो एजुकेशन से रिलेटेड होती हैं, उससे आप फ़ायदा ले पाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो हम देखेंगे ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर होता क्या है, ठीक है। तो देखिए, ब्लड प्रेशर की जो कैटेगरीज होती हैं वो ये है। पहले तो होता है नॉर्मल, फिर उसके बाद है सिस्टोलिक। सिस्टोलिक के मतलब होता है अपर नम, जो हम ऊपर का नंबर होता है ना कि वन थर्टी बाई एटी या वन ट्वेंटी बाई एटी बोलते हैं, तो जो अपर रीडिंग होती है ब्लड प्रेशर की उसको बोलते हैं सिस्टोलिक, ठीक है, एम एम एच जी। और डायस्टोलिक हो गया M M H G lower number, यानी कि जो डायस्टोलिक है उसको नीचे का जो नंबर आता है ब्लड प्रेशर का उसको बोलते हैं, ठीक है। जो सेकंड नंबर होता है मेजरमेंट में वो होता है डायस्टोलिक, और जो फर्स्ट नंबर होता है मेजरमेंट में ब्लड प्रेशर के वो होता है सिस्टोलिक, ओके। तो ये नम, जो नॉर्मल होता है वो होता है लेस देन वन ट्वेंटी, यानी कि वन ट्वेंटी से कम हो चलेगा, और इसमें जो होता है वो लेस देन एटी होना चाहिए डायस्टोलिक, यानी कि एटी से कम हो, यानी कि बहुत कम भी नहीं, वो तो फिर हाई हाइपो में चले जाएगा। तो यानी कि सेवेंटी तक नॉर्मल है अकॉर्डिंग टू एज। और कोई कोई क्या होता है कि जैसे सेवेंटी है या सेवेंटी फोर है या सिक्सटी एट है, उसमें भी उनको नॉर्मल फील होता है, तो जैसा उनको फील हो रहा नॉर्मल, तो कम से कम एटी तक हम मान के चले कि एटी या इससे थोड़ा नीचे सेवेंटी तक ये नॉर्मल हो सकता है डायस्टोलिक, ओके। एलिवेटेड का मतलब होता है बढ़ा हुआ, तो ब्लड प्रेशर का जो एलिवेटेड वाला ब्लड प्रेशर है वो होता है वन ट्वेंटी से वन ट्वेंटी नाइन तक का जो सिस्टोलिक होता है, वन ट्वेंटी मिले या वन ट्वेंटी से थोड़ा ऊपर वन वन थर्टी तक मिल जाए तो वो होगा सिस्टोलिक, ठीक है, मतलब ये एलिवेटेड माना जाएगा। और इसका जो लेस देन एटी, एटी से कम होता है डायस्टोलिक, इसमें भी एलिवेटेड में भी क्या होता है इससे कम होता है एटी से, और सिस्टोलिक में वन ट्वेंटी से वन थर्टी तक ये हो सकता है। और जो high blood pressure होता है जिसको कि हाइपरटेंशन की स्टेज वन बोलेंगे, उसमें क्या होता है कि 130 से 139 तक होता है, या तो 130 होगा या इससे ऊपर होगा, ठीक है। और इस ये और इसमें जो डायस्टोलिक होता है, ये तो सिस्टोलिक की बात थी, और डायस्टोलिक होगा वो 80 से लेके 89 तक हो सकता है, यानी कि 90 तक जाएगा ये। तो ये हो गया 10-10 का वेरिएशन आ रहा है, तो ये हो गया आपका डायस्टोलिक और ये हो गया आपका सिस्टोलिक। उसके बाद हो गया ये स्टेज वन की बात थी। स्टेज टू में क्या होता है, 140 से लेके उससे हायर होता है, उससे ज़्यादा चले जाता है, और ये और ये होता है सिस्टोलिक, ठीक है, एक सौ वन मतलब वन एक सौ चालीस से ज़्यादा जा रहा है या उसके बराबर हो रहा है। तो इस और जो उससे कम होता है डायस्टोलिक में क्या होगा, 90 होगा या उससे ज़्यादा होगा, तो वो होता है ये स्टेज वन में आएगा, हाइपरटेंशन की स्टेज वन, यानी कि हाई high blood pressure ही माना जाएगा और उसका स्टेज सेकंड होगी ये वाली। और स्टेज वन में 130 से वन थर्टी नाइन था, 80 से नाइन्टी एटी नाइन यानी कि 90 तक। स्टेज टू में 140 तक चले गया। अब यहाँ पे जो छोड़ा था इसी से आगे बढ़ जाइए, 140 से ज़्यादा हो जाएगा, और यहाँ पर भी इससे ज़्यादा, ठीक जो स्टेज वन से पकड़ लीजिए उसको और 90 से उससे ज़्यादा हो जा रहा, तो ये हो गया डायस्टोलिक। अब यह हाइपरटेंसिव क्राइसिस भी होता है एक टाइप, जिसको कि डॉक्टर रिकमेंड करते हैं कि ये भाई अब हाइपरटेंसिव क्राइसिस में आ गया है, क्योंकि वो क्या हो रहा है 180 तक का पहुंच गया ब्लड प्रेशर जो सिस्टोलिक है, या उससे भी ज़्यादा हो जाता है, तो वो हो गया हाइपरटेंसिव क्राइसिस, ठीक है, उसको डॉक्टर बोलते हैं। और ये हो गया, ये ये जो रेंज है ये सिस्टोलिक की हम मेजरमेंट देख रहे हैं, और ये डायस्टोलिक में कितना हो जाएगा 120 तक। अब 80 कहाँ नॉर्मल में आ रहा है और यहाँ ये 120 तक का पहुँच गया डायस्टोलिक, तो ये क्राइसिस की उसमें आ जाता है, ठीक है। अब हम इसके बारे में डिटेल में थोड़ा थोड़ा फटाफट ओवरव्यू करते हैं, वीडियो लेंदी भी हो सकता है तो इसलिए हम इसको पार्ट टू में भी इसको देखेंगे अगर ज़्यादा लेंदी हो जाएगा तो, ठीक है। देखिए जो हाई high blood pressure होता है उसमें क्या होता है कि ये एक कॉमन कंडीशन होती है जिसमें कि हमारी जो आर्टरीज़ होती है बॉडी की वो अफेक्ट होती है, उनमें उनके असर पड़ता है उससे high blood pressure से, तो उनमें जो प्रेशर होगा वो इंक्रीज हो जाएगा, तो इसको ही हाइपरटेंशन बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो हाइपरटेंशन होता है इसमें जो ब्लड होता है वो क्या होता है, ब्लड प्रेशर जो होता है, ब्लड का जो प्रेशर होता है वो हमारी जो ब्लड वेसल्स होती है उसमें फोर्स के साथ पुश होता है, यानी कि फोर्स के साथ वो जाता है अगेंस्ट द आर्टरी वॉल, यानी कि उनके अपोजिट जो हमारी आर्टरी की जो वॉल होती है, यानी कि जो ब्लड वेसल्स होती है, जैसे कि उसकी जो ओपनिंग होती है, जितनी भी उसकी ओपनिंग होती है, जैसे एक ट्यूब हो गया, अगर उसको आपने कहीं कनेक्ट किया है टैप से, यानी कि नल से कोई ट्यूब कनेक्ट है, पाइप है जो नल है उसकी ट्यूब है, और वहाँ पे अगर आपने उसको ओपन किया तो वो फोर्स के साथ वहाँ से पानी आ रहा है, ठीक है, और जो आपका जो पाइप है उसमें इतनी कैपेसिटी नहीं है कि उसको झेल पाए, ठीक है, तो उसमें क्या होगा, ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा, यानी कि उसका जो नैरो है, वो बहुत पतला है, उसको चाहिए मोटा पाइप, तो वहाँ पे आपने पतला लगा दिया, लेकिन उसका, उससे क्या होगा, पानी तो पूरा आ रहा है लेकिन वो आगे को नहीं बढ़ पा रहा है, बहुत फोर्स लग रहा है। तो उसी, उसी तरीके से जो ब्लड प्रेशर भी है उसमें भी क्या होता है, जब ब्लड जो होता है वो पुश होता है आर्टरीज़ में, ब्लड वेसल्स में, तो क्या होगा, उसमें प्रेशर पड़ेगा उस आर्टरीज़ में, ठीक है। तो उससे, उससे क्या होगा, जो ब्लड प्रेशर होगा यानी कि जो ब्लड का जो प्रेशर होगा वो बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगा उनमें, ठीक है। तो ये जो हार्ट होता है इसको क्या करना पड़ता है, वर्क ज़्यादा करना पड़ता है उसको पंप करने के लिए ब्लड को, क्योंकि आर्टरीज उसका प्रेशर ले नहीं पा रही है, पूरा ब्लड वहाँ से फ्लो नहीं हो पा रहा, पास नहीं हो पा रहा, तो क्या होगा, हार्ट को ज़्यादा फोर्स करना पड़ रहा उसको आगे बढ़ाने के लिए, ठीक है। इतना तो समझ में आ गया होगा। अब इसमें ब्लड प्रेशर का जो मेजरमेंट है उसको हमेशा एम एम एच जी में करते हैं, यानी कि मिलीमीटर्स ऑफ मरकरी में इसको मेज़र करते हैं, ठीक है। तो जो हाइपरटेंशन होता है, ये ब्लड प्रेशर होता है, मतलब हाइपरटेंशन का जो ब्लड प्रेशर होती है इसकी रीडिंग हमने देख लिया था one thirty by eighty M M H G या उससे भी ज़्यादा होता है तो वो हाइपरटेंशन वाली रेंज में आ जाता है, ठीक है। अब इसके स्टेजेज हैं हाइपरटेंशन के, जैसे मैंने आगे भी फर्स्ट स्लाइड में हमने देखा था, नॉर्मल रेंज वही है सब, ज़्यादा डिटेल इसको दोबारा नहीं करेंगे। स्टेज वन में हमने देख लिया था, स्टेज टू में हमने देख लिया था, ठीक है। फर्स्ट स्लाइड में जैसे ये वाली, ये वाली स्लाइड में हमने देख लिया था। तो इसमें क्या देखते हैं कि अब जो अमेरी ये जो अमेरिकन कॉलेज कार्डियोलॉजी है और अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन है, उन्होंने जो ब्लड प्रेशर, जो ये ब्लड प्रेशर है इसको फोर जनरल कैटेगरीज में बांटा है, ठीक है। मतलब उन्होंने इसको चार, अच्छी से समझने के लिए चार भागों में इसको बांट दिया है ब्लड प्रेशर को, इनको कैटेगराइज कर दिया है, जिसमें कि आता है नॉर्मल ब्लड प्रेशर जो कि 120 से 80 एम एम एच जी होता है या उससे कम होता है, और एलिवेटेड ब्लड प्रेशर जो हमने इसी के अकॉर्डिंग हम देख रहे हैं 120 से 129 एम एम एच जी होता है बढ़ा हुआ, और उसका जो बॉटम होता है यानी कि जो टॉप रेंज होती है वो 120 से 129 तक होगी, और जो बॉटम रेंज होगी वो होगी 180 या उससे ज़्यादा। तो ये होता है एलिवेटेड। अब स्टेज वन में जो हाइपरटेंशन होता है वो टॉप नंबर रेंज होती है उसकी 130 से 140 तक का रेंज में आएगा, और जो बॉटम नंबर होगा वो 80 से 90 की रेंज में आएगा। और स्टेज टू में जो हाइपरटेंशन का जो टॉप नंबर होता है 140 एम एम एच जी होगा या उससे ज़्यादा होगा, और बॉटम नंबर यानी कि नीचे का जो डायस्टोलिक होगा वो 90 एम एम एच जी तक का होगा या उससे ज़्यादा होगा, ठीक है। अब देखिए ब्लड प्रेशर जो होता है, हम ये high blood pressure किसे बोलते हैं? ब्लड प्रेशर जो होता है 180 से हो जाए या 180, 180 या 120 से ऊपर चले जा रहा है, वो यानी कि 180 तक पहुंच गया, ठीक है, तो वही होगा हायर, यानी कि 180 से 120 से ऊपर 180 तक भी पहुंच जा रहा है, तो ये कंसीडर किस में किया जाएगा, इमरजेंसी क्राइसिस में, ठीक है। हाइपरटेंसिव इमरजेंसी क्राइसिस यानी कि ब्लड प्रेशर की ये इमरजेंसी कंडीशन मानी जाएगी अगर ये यहाँ तक पहुँच जाता है, ठीक है, 180।
तक पहुँच जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, मेडिकल कंसीडर लेने की मतलब डॉक्टर को दिखाने की ज़रूरत होती है, ठीक है। अगर इसको ट्रीट ना किया जाए high blood pressure को तो इससे क्या होता है कि बहुत सारे रिस्क हो सकते हैं पर्सन को, जैसे कि हार्ट अटैक आ सकता है, स्ट्रोक हो सकता है, यानी कि स्ट्रोक का मतलब होता है insufficient blood supply to the vein, यानी कि सॉरी हमारा जो ब्रेन है वहाँ पे क्या होगा, ब्लड सप्लाई कम हो जाएगी, या अदर हेल्थ जो सीरियस कंडीशन होती है वो भी हो सकती है। तो इसमें इंपॉर्टेंट है कि जो ब्लड प्रेशर होता है उसको at least every two year में चेक करते रहना चाहिए, स्टार्टिंग एट एज एटीन, यानी कि जैसे एटीन की एज स्टार्ट होती है तो वहाँ से हर साल में दो दो बार दो बार कम से कम एटलीस्ट ब्लड प्रेशर को चेक कराना चाहिए, ठीक है। और कोई कोई पर्सन ऐसे होते हैं जिनको फ्रीक्वेंटली चेक कराते रहना चाहिए, मतलब उनको ज़्यादा ज़रूरत होती है तो वो चेक करवाते रहते हैं बीच बीच में। तो हेल्दी जो lifestyle हैबिट होती है, जैसे कि स्मोकिंग, एक्सरसाइज और ईटिंग वेल, ठीक है। स्मोकिंग नहीं करना, ये भी एक हेल्दी एक्सरसाइज में आता है, मतलब हेल्दी lifestyle में आता है। एक्सरसाइज करना अपना रूटीन वर्क में और अच्छी से बैलेंस डाइट लेना, तो ये एक हेल्दी lifestyle की हैबिट को फॉलो करने से क्या हो सकता है, एक तो ये ब्लड प्रेशर क्या हो सकता है, इससे बचाव हो सकता है, प्रिवेंट कर सकता है, ये इसको मदद कर सकता है उसमें, और इसमें high blood pressure को ट्रीट भी कर सकता है समटाइम, ठीक है। कभी कभी क्या होता है कि इन सबको फॉलो करने से ब्लड प्रेशर नॉर्मल में रहता है, ठीक है। और कुछ पर्सन होते हैं जिनको हेल्दी lifestyle करने के बाद भी जो होता है वो उनको मेडिकेशन भी लेने की ज़रूरत होती है, ठीक है। Some people need medication medicine to treat high blood pressure, okay. तो ये देखिए कुछ कॉमन सिम्टम भी इसमें देखने को मिलते हैं। अब इसके सिम्टम की बात करें, जिसको हाई हाइपरटेंशन है यानी कि ब्लड प्रेशर ज़्यादा है, तो नोज़ ब्लीडिंग हो सकती है, उनकी उनको ब्लरी विजन हो सकता है, ठीक से नहीं दिखाई देगा, नाक से ब्लीडिंग हो सकती है, और डिजीनेस हो सकता है यानी कि चक्कर सा आने लगेगा, और उनका जो हार्ट होता है वो पैल्पिटेशन होगा, मतलब धड़कना ज़्यादा धड़केगा, ठीक है। जैसे कि एक नॉर्मल बीट होती है उससे ज़्यादा वो पैल्पेट पैल्पेट करेगा, ठीक है। और जो वॉमिटिंग हो सकती है उसको नोजिया हो सकता है, मतलब दिल मचलाना और उल्टी होना अगर बहुत ज़्यादा हो गया तो, और ब्रीदिंग में प्रॉब्लम होगी, यानी कि जल्दी जल्दी मतलब नॉर्मल ब्रीथ नहीं होगी, उसको ब्रीथिंग प्रॉब्लम होने लगेगी। और ब्लड में मतलब जो यूरिन है उसमें ब्लड भी आ सकता है अगर बहुत ज़्यादा है तो, और चेस्ट पेन होगा उसको, मतलब हार्ट से भी कंसर्न करता है ना, हार्ट ही तो मेन है, तो हार्ट से जो ब्लड सप्लाई नहीं हो पा रही प्रॉपर, मतलब ठीक से नहीं पास हो पा रहा, निकल नहीं पा रहा, तो चेस्ट पेन भी होगा और हेडेक भी रहेगा, ठीक है। तो सिम्टम में हमने देख लिया था, तो इसके जो मेन सिम्टम यही है कि हेडेक होगा, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीदिंग होगी, नोज़ ब्लीडिंग हो गई। तो यही है कि जो ज़्यादातर पर्सन जो होते हैं उसमें कभी कभी ऐसा होता है कि कुछ सिम्टम नहीं भी दिखते हैं जब तक कि ब्लीडिंग उनकी बहुत ज़्यादा, सॉरी जो उनका जो ब्लड प्रेशर होता है वो बहुत ज़्यादा हाई ना हो जाए, यानी कि डेंजरस हाई लेवल पे पहुंच जाता है, तब भी उनको कोई ना कुछ ऐसे सिम्टम देखने को नहीं मिलते हैं, ठीक है। तो जब ये होता है तो आ, मतलब बहुत टाइम तक का उनको कोई सिम्टम ना मिलने तक का उनको क्या होता है, वो चेक भी नहीं कराते हैं और उनका जो सिम्टम होते हैं वो दिखाई भी नहीं देते हैं उनके बॉडी में। तो ब्लड प्रेशर लेकिन उनका हाई हो रहा होता है तो उनको ये सारी प्रॉब्लम हो सकती है कुछ इस तरीके की जो अभी हमने देखा था, ठीक है। उसके बाद है जब ब्लड प्रेशर जब आप अपने डॉक्टर को दिखाएँगे तो डॉक्टर क्या क्या देखेगा आपके अंदर कि एक तो ब्लड प्रेशर की स्क्रीनिंग करेगा तो वो आपसे कुछ जनरल हेल्थ केयर आपसे मतलब कुछ ऐसे जनरल क्वेश्चन पुटअप कर सकते हैं, पूछ सकते हैं उसमें आपसे। तो क्या होगा कि important part of general health care and should get your blood pressure check depend on your age and overall age, ठीक है। तो वो आपको देखेगा कि आपकी एज क्या है, आपकी हेल्थ कैसी है, कोई disease condition other disease condition तो नहीं है, ये सारी आपकी हिस्ट्री से उसको पता चल जाएगा। तो ये जब भी कोई ब्लड प्रेशर को स्क्रीनिंग होती तो ये सारे क्वेश्चन और ये सब कुछ चेक करना चाहिए, एज वगैरह और उसके कुछ ऐसे मेडिकल कंडीशन भी और उसकी हेल्थ भी, ठीक है। तो उससे जो आपका जो डॉक्टर होगा या जो भी हेल्थ प्रोवाइडर है वो आपसे कुछ क्वेश्चन उससे आपसे पूछ सकते हैं, जैसे कि ब्लड प्रेशर की जो रीडिंग होती है वो एटलीस्ट जो होती है reading at least every two year starting age, जैसे हमने देख लिया था कि स्टार्टिंग की जो 18 साल के बाद से हर साल में दो, मतलब हर दो साल में ब्लड प्रेशर को चेक करवाना चाहिए, ऐसा आपके डॉक्टर भी आपसे कहेंगे कि अठारह साल के बाद से हर दो साल के बाद आपको हर दो साल में चेक करवाना चाहिए। और अगर आप एज फोर्टी है या उससे ज़्यादा के एज के हैं तो या फिर आप एटीन से थर्टी नाइन यानी कि फोर्टी तक के रेंज में आ रहे हैं तो आपको क्या है हाई रिस्क के जो high blood pressure के रिस्क हो सकते हैं। इसलिए जो है अपने डॉक्टर से हमेशा एवरी जो टू ईयर में अपने को चेक कराना चाहिए या एवरी ईयर आपको अपना ब्लड प्रेशर को चेक कराना चाहिए, ठीक है। और जो केयर प्रोवाइडर होता है will likely recommend more frequent reading, ठीक है। अग, अग, वो आपकी क्या कर सकता है, if you have any blood pressure, अगर आपको high blood pressure है तो वो आपकी जो है फ्रीक्वेंट रीडिंग रिकमेंड कर सकता है, यानी कि एक ही बार में वो नहीं बोलेगा कि आपको high blood pressure है, तो वो क्या करेगा कि फ्रीक्वेंट रीडिंग में वो ब्लड प्रेशर को रीड करेगा, मतलब उसको मेज़र करेगा, ठीक है। और अदर रिस्क फैक्टर अगर हार्ट के हैं, जैसे कोई कंडीशन ऐसी है, कोई ऐसी डिजीज़ कंडीशन है, तो वो भी वो आपके लिए देखेगा, ठीक है, चेक करेगा। और अगर बच्चा जो होता है वो एज थ्री है या उससे ज़्यादा बड़ा बच्चा है, एज थर्टी थ्री से ऊपर के बच्चे हैं या थ्री के बच्चे हैं, तो ब्लड प्रेशर उनका मेज़र होना चाहिए as part of the of their yearly checkup, ठीक है। ईयरली चेकअप में जो है एक ये ब्लड प्रेशर का भी चेक होना चाहिए, क्योंकि बच्चों में भी क्या होता है ब्लड प्रेशर इंक्रीज होने के चांसेस होते हैं। तो if you don't regularly see a care of care provider you may be able to get a free blood मतलब free blood pressure screening at healthy health resources fair और other location in your community. अगर जो है, अगर आप रेगुलर आपका डॉक्टर आपको नहीं देख पा रहा है या आप नहीं चेक करा पा रहे हैं तो आप क्या कर सकते हैं, अपनी जो ब्लड प्रेशर की स्क्रीनिंग है वो आप अपने लोकल जहाँ पर भी जो कम्युनिटी है, जैसे कि सीएचसी है, पीएचसी है या कोई हेल्थ केयर क्लिनिक्स है, वहाँ पे आप अपना ब्लड प्रेशर को चेक करवा सकते हैं। और ये जो होता है फ्री में भी हो जाता है, कैंप लगते हैं ना, तो वहाँ पे आपको चेक करवाना चाहिए। फ्री ब्लड प्रेशर मशीन्स जो होती हैं are available in some store and pharmacies में भी होती हैं, जिसमें कि वो क्या करते हैं, पैसे नहीं लेते हैं और आपका जो चेक कर सकते हैं इस, ये ब्लड प्रेशर, तो इसको चेक करवा लेना चाहिए। और accuracy of the these machines depend on several things, ठीक है। अब ये देखिए, अगर आपने इसको चेक करवाया तो आपकी जो ब्लड प्रेशर है उसमें वेरिएशन भी आ सकता है, तो उसकी एक्यूरेसी कैसे डिपेंड करती है, वो कुछ चीज़ों पे डिपेंड करती है कि ठीक ठाक ब्लड प्रेशर आपका मिल पा रहा है कि नहीं। जैसे कि जो कफ का साइज़ होता है वो करेक्ट होना चाहिए एंड उसका जो यूज़ होता है मशीन का वो प्रॉपर होना चाहिए। यानी कि जो बीपी कफ होता है, जो हैंड में आपने देखा होगा बांधते हैं चेक करते समय, तो उसका जो साइज़ होता है वो ठीक होना चाहिए, यानी कि ना छोटा ना बड़ा, ठीक है। और यूज़ भी आना चाहिए करना उसका प्रॉपर, ठीक है, मशीन का, जिससे कि ब्लड प्रेशर की जो मेजरमेंट है वो करेक्ट हो, ठीक है। और ब्लड प्रेशर का डिटरमाइन बाय टू थिंग, उनको दो तरीके से आप डिटरमाइन कर सकते हैं। The amount of blood in heart pumping, यानी कि जो ब्लड है वो मतलब हमारे हार्ट में कितना जो है वो हार्ट पंप कर रहा है ब्लड को, और how hard, और मतलब जो how hard hard it is for the blood to moving through the arteries, और उसको जो है हार्ट को कितना प्रेशर, मतलब ये जो हार्ट है इसको जो इनको जो आर्टरीज है इसमें ब्लड को सप्लाई करने में कितना ज़्यादा फोर्स लग रहा है, कितनी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है, ये इस पर डिपेंड करता है कि अमाउंट कितना है ब्लड का जो वो पंप कर रहा है और उसको कितना फोर्स लगाना पड़ रहा है, ठीक है, ये पता लगाना पड़ेगा। तो the more blood ना the more blood and heart pumps and the narrowing the arteries are higher the blood pressure, ठीक है। अब ज़्यादा फोर्स का ब्लड का जो होता है वो मोर ब्लड को क्या कर रहा है, सप्लाई कर रहा है, और हार्ट जो होता है मोर ब्लड को पंप कर रहा है। लेकिन जो हमारी जो आर्टरीज़ हैं वो कैसी होगी, बहुत ज़्यादा पतली हो गई हैं, उसमें उतना काम नहीं कर पा रही हैं, जो आ, उसको नहीं ले पा रही हैं, तो क्या हो जाएगा, जो प्रेशर है वो ज़्यादा इनमें पड़ेगा, ठीक है। तो उसके वजह से high blood pressure हो जाता है। There are two main type of high blood pressure, ये दो टाइप्स के होते हैं, जैसे कि प्राइमरी हाइपरटेंशन हो गया और सेकेंडरी हाइपरटेंशन हो गया, ठीक है। तो जो प्राइमरी होता है इसके कॉजेज़ की अगर हम बात करें तो पहले हमने देख लिया कि हार्ट की जो हमारी जो वेन जो ये आर्टरीज है वो बहुत नैरो हो गई है और इसमें ज़्यादा ब्लड का प्रेशर पड़ रहा है, इसके वजह से ये हाइपरटेंशन कॉज हो रहा है। ये दो तरीके से हम इसको मेज़र कर सकते हैं, मतलब कॉजेज़ पता लगा सकते हैं। एक तो हो गया प्राइमरी, जिसको कि एसेंशियल हाइपरटेंशन भी बोलते हैं, और इसमें क्या होता है, फोर मोस्ट अडल्ट जो होती हैं, no identify no identifiable cause of high high blood pressure, ठीक है। कुछ ऐसे अडल्ट होते हैं जिसमें कि जो आइडेंटिफाई नहीं किया जा सकता कि high blood pressure के क्या कारण से ये हो रहा है। This type of high blood pressure, इसके टाइप में जो है ये पता नहीं लगा पाएंगे, इसको प्राइमरी हाइपरटेंशन बोलते हैं या फिर इसेंशियल हाइपरटेंशन भी बोलते हैं। It tend to develop gradually, ये क्या होता है ग्रेजुअली होता है, यानी कि धीरे धीरे होगा ओवर मैनी ईयर। इसको बनने में मतलब high blood pressure होने में बहुत सारा टाइम लग जाता है, लग सकता है, और ये धीरे धीरे से डेवलप होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, धीरे धीरे प्लेक डेवलप होता है इन the arteries में, ठीक है। यानी कि जो हमारी जो आर्टरीज़ हैं इसमें क्या होता रहता है, प्लेक डेवलप होता है। प्लेक का मतलब मैंने आपको जब ये हमने देखा था यूरिया क्रिएटिनिन वगैरह हम जब पढ़ रहे थे यूरिक एसिड के बारे में, तो मैंने इसमें बहुत अच्छे से आपको बताया था प्लेक क्या होता है, ठीक है। ये एक सब्सटेंस होता है, फैटी सब्सटेंस, जो कि इसमें क्या होता है डिपॉजिट होता चला जाता है हमारी ब्लड वेसल्स में, जिसको जिससे क्या होता है आर्थ्रोस, इसको क्या बोलते हैं, आर्टरियो एथेरोस्क्लेरोसिस भी इसको बोलते हैं, ठीक है। जिसमें कि आर्टरीज जो होती है बहुत नैरो हो जाती है, increase the risk of high blood pressure, जिसकी वजह से high blood high blood pressure cause होता है, ठीक है। सेकेंडरी हाइपरटेंशन में क्या होता है, this type of high blood pressure cause by the underlying condition. अब सेकेंडरी में क्या हुआ, कुछ ऐसी डिजीज कंडीशन हमको हो सकती है जिसकी वजह से high blood pressure हो रहा है, जो कि अपीयर होता है सडनली, अचानक ही ब्लड प्रेशर सडनली अपीयर होगा, ठीक है, जिसके हमें अचानक, जैसे कि हमारी कोई अंदर बीमारी है उसकी वजह से हमारा ब्लड प्रेशर में इफेक्ट पड़ा और वो अचानक ही हमको ऐसी साइन एंड सिम्टम लगने लगे, सिम्टम आने लगे, जो हमने चेक कराया तो वो high blood pressure हो सकता है, ठीक है। ये कंडीशन जो होती हैं, और कुछ ऐसी कंडीशन हो सकती है या कुछ ऐसी मेडिकेशन हो, हो सकती है जो कि सेकेंडरी हाइपरटेंशन को क्या करती है, लीड करती है, यानी कि उसको सेकेंडरी हाइपरटेंशन होने में उसको हेल्प करती हैं, जो कि होती कुछ ऐसी बीमारियां हो सकती हैं और कुछ ऐसी मेडिकेशन जो कि हम ले रहे होते हैं जो कि हमारे डायरेक्ट लीवर में इफेक्ट करेगी, है ना। तो जिसमें कि क्या होती है, कुछ ऐसी कंडीशन जो ये है नीचे लिखी हुई, तो एक तो हो सकता है एड्रिनल ग्लैंड ट्यूमर, यानी कि जो हमारी एड्रिनल ग्लैंड होती है उसमें ट्यूमर हो सकता है, और जो ब्लड वेसल्स जो होती हैं उसमें कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे बाई बर्थ कोई प्रॉब्लम हो, जैसे कंजेनिटल हार्ट इफेक्ट करता है, यानी कि बच्चा जब पैदा होता है तभी से उसकी कुछ ब्लड वेसल से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम है, तभी ये प्रॉब्लम आएगी। इसीलिए मैंने बोला बच्चों को भी तीन साल के बाद से ब्लड प्रेशर को चेक करना चाहिए और मतलब हर साल ईयरली चेकअप में ये भी एक ऐड कर लेना चाहिए। कफ एंड कोल्ड मेडिकेशन अगर ले रहे हैं या फिर कुछ पेन पेन रिलीवर मेडिकेशन ले रहे हैं या बर्थ कंट्रोल पिल्स ले रहे हैं तो, या फिर कोई ऐसी अदर प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स हैं, उसका भी कभी कभी इफेक्ट पड़ता है हमारी आ, मतलब हमारे ऑर्गन्स में, जो वाइटल ऑर्गन्स होते हैं, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है, ब्लड प्रेशर भी इंक्रीज हो सकता है। और कुछ इलीगल ड्रग्स होती हैं जैसे कि कोकेन हो गया और एम्फेटामाइन हो गया, इसके वजह से भी ये वाली कुछ मेडिकेशन की वजह से भी ये प्रॉब्लम आती है हाइपरटेंशन की, सेकेंडरी हाइपरटेंशन, ठीक है। और कुछ किडनी डिजीज़ हो सकती हैं, ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया हो सकता है, उसकी वजह से भी ये कॉज होगा, थायराइड प्रॉब्लम है, और sometime just getting healthy check हेल्थ चेकअप। और कभी कभी क्या होता है कि जब आप हेल्थ चेकअप कराने जाते हैं तो आपकी जो होती है एंजाइटी लेवल बढ़ जाता है, ठीक है। हम लोग एंजाइटी में रहते हैं हॉस्पिटल के नाम से ही, मतलब एक डर भरा रहता है अंदर, तो उसके वजह से भी कभी कभी क्या होता है ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो जाता है, उसको बोलते हैं वाइट कॉट, ये देखिए नीचे लिखा है वाइट कॉट हाइपरटेंशन, ठीक है। तो इसको बोलते हैं वाइट कॉट हाइपरटेंशन, जबकि एनजाइटी या कोई भी ऐसे हम चेक कराने हेल्थ चेकअप में जाते हैं वैसे तो नॉर्मल रहता है, अचानक ही बढ़ जा बढ़ जाता है उस समय, तो इसको बोलते हैं, ठीक है। अब इसके कुछ हाई रिस्क होते हैं, रिस्क मतलब जो रिस्क फैक्टर कौन कौन ऐसे पर्सन होते हैं जिसमें कि ये हाइपरटेंशन कॉज हो सकता है, तो ये बहुत सारे रिस्क फैक्टर इसमें आते हैं। एक तो हो गया एज, तो जैसे जैसे एज बढ़ती चली जाती है तो हाइपरटेंशन का जो रिस्क है वो ज़्यादा बढ़ते चले जाता है, ठीक है। इसमें जो होता है जो 64 ईयर के पर्सन होते हैं या उससे ज़्यादा के होते हैं तो उसमें हाइपरटेंशन कॉमन होता है मैन में, ठीक है, और मोर कॉमन होता है वो मैन में, और वुमेन में भी ये जो होता है डेवलप हो मतलब हो सकता है ब्लड प्रेशर, वो होता है आफ्टर सिक्सटी फाइव ऑफ एज। ये मैंने नेट के अकॉर्डिंग ही बोल रही हूँ, वैसे तो आजकल किसी भी एज में आप देख पा रहे होंगे एनजाइटी और हमारा जो स्ट्रेस लेवल है, हमारे जो ब्लड प्रेशर है उसमें भी उसका इफेक्ट पड़ता है और वो पहले ही हो जाता है। तो यहाँ पर जो है वो आफ्टर सिक्सटी फाइव जो एज है वो फीमेल के लिए बोला गया कि डेवलप हो सकता है high blood pressure, और वो मैन के लिए जो होता है वो सिक्सटी फोर में कॉमन होता है मैन में, ठीक है। और इसकी रेस की बात करें तो ये ब्लैक पर्सन में ज़्यादा कॉमन होता है इन कंपैरिजन टू वाइट में, ठीक है। तो ब्लैक पर्सन में ये ज़्यादा जल्दी अर्लियर एज में डेवलप हो जाता है, ठीक है। फैमिली की हिस्ट्री में भी ये होता है, अगर किसी की फैमिली हिस्ट्री में high blood pressure है तो जैसे उसके पेरेंट्स में या उसके सिबलिंग में, तो उसमें भी ये होने के चांसेस हो सकते हैं। टू मच सॉल्ट अगर कोई ले रहे हैं, बहुत ज़्यादा सोडियम वगैरह यूज़ कर रहे हैं, जिसको कि सोडियम भी कहते हैं सॉल्ट को, तो उसके वजह से भी ये कॉज होता है, ठीक है। क्योंकि वो क्या करेगा, हमारी बॉडी में रिटेन हो जाता है, यानी कि जो सोडियम होता है वो हमारी बॉडी में जमा हो जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो सकता है, ठीक है। तो एक बार ये आप डायग्राम से भी देख सकते हैं, सॉरी पिक से। तो इसमें देखिए आप एक्सेसिव अल्कोहल जो लेते हैं उनमें कॉज हो सकता है, फिजिकल जो एक्टिविटी नहीं कर पा रहे हैं, इनएक्टिव रहते हैं ज़्यादा, ठीक है, सेडेंट्री lifestyle उनकी रहती है ज़्यादा, तो उसके वजह से भी ये कॉज होता है। सिगरेट स्मोकिंग अगर कर रहे हैं तो भी ये होगा, और ओबेसिटी अगर ज़्यादा फैटी पर्सन है, ओवरवेट है तो ये होगा, और किडनी की कोई बीमारी है तो भी ये इसके रिस्क फैक्टर में आ सकता है। फैमिली हिस्ट्री में किसी को है तो भी इसमें एक रिस्क फैक्टर हो सकता है हाइपरटेंशन होने का। और कुछ मेडिकेशन हो सकती हैं, सप्लीमेंट्स हो सकते हैं, ठीक है, सर्टन मेडिकेशन है, सप्लीमेंट हो सकते हैं, उसकी वजह से भी कॉज हो सकता है ये। कोई स्ट्रेस ले रहे हैं हम लोग, ज़्यादा स्ट्रेस, मैंने जैसे बताया आजकल तो किसी भी एज में ये संभव है क्योंकि आजकल स्ट्रेस ज़्यादा हो, हो रहा है लोगों में, तो उसकी वजह से भी ये कॉज होता है। एंड टू मच सॉल्ट अगर हम डाइट में ले रहे हैं तो भी ये कॉज होता है, ठीक है। फिर है लैक ऑफ एक्सरसाइज, यानी कि एक्सरसाइज हम कम करते हैं या फिर बिल्कुल नहीं करते, नॉट एक्सरसाइजिंग, जिसकी वजह से क्या होता है वेट गेन होता है और इंक्रीज वेट जो होता है वो रिस्क होता है high blood pressure का, ठीक है। तो पीपल जो इनएक्टिव रहते हैं उनका वेट हाई मतलब ज़्यादा रहता है, तो उनको हार्ट जो रेट होता है वो भी हाई रहेगा, ठीक है। तो जिसकी वजह से बीपी का बीपी भी हाई हो जाएगा। और टबैको यूज़ कर रहे हैं जो लोग, उनको भी जो होता है ये होता है स्मोकिंग, च्यूइंग टबैको, ये इससे भी जो होता है जो ब्लड प्रेशर होता है वो इमीडिएटली ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, मतलब एकदम बढ़ता है इससे, इन चीज़ों से, ठीक है। तो इसलिए जो होता है मतलब बहुत जल्दी बढ़ेगा। तो tobacco, smoking injuries injuries blood vessels, ये क्या करते हैं, कैसे बढ़ेगा, जो ये होते हैं ये हमारे जो ब्लड वेसल्स होती है उसमें इंजरी कर सकते हैं उनकी वॉल में, ठीक है, उनकी जो वॉल होती है उसमें ये इंजरी कर सकते हैं, उनको आ, उनको जो होते हैं ये उनकी जो कैपेसिटी होती है उसको कम कर सकते हैं, ठीक है। तो इससे क्या होगा, जो उनकी जो वॉल होती है वो उसमें हार्डनिंग हो जाएगी, मतलब वो हार्ड हो जाएंगी आर्टरीज, यानी कि उसमें सॉफ्टनेस नहीं रहेगी, तो उससे क्या होगा, ये ये ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम आएगी, ठीक है, हाई का हाई हो जाएगा उनमें प्रेशर ब्लड का, ठीक है। तो स्मोक जो होता है उसको अवॉइड करना चाहिए, अगर नहीं कर पा रहे हैं तो अपने जो सजेशन उसकी कुछ स्ट्रेटजीज बनानी चाहिए उसको क्विट करने के लिए, उसके लिए हेल्प ले लेनी चाहिए कुछ एन जी ओज से या कुछ आ, ऐसे जो जो इसमें काम करते हैं कि कैसे उसको क्विट करें, तो इसके बारे में सोचना चाहिए, ठीक है। ओबेसिटी और बीइंग ओवरवेट, जैसे कि हमने इसमें देखा था कि ओवर ओबेसिटी भी एक इसका रिस्क फैक्टर है कि जब जब एक्सेसिव वेट जो होता है वो चेंज करता है हमारे ब्लड वेसल्स को, जैसे और जैसे किडनी हो गई, other part of the body हो गया, वहाँ पर भी इसकी ब्लड सप्लाई ठीक से नहीं पहुँच पाएगी, वहाँ की जो ये ब्लड वेसल्स होती है उसमें इसका इफेक्ट पड़ेगा। तो इससे क्या होगा कि इंक्रीज ब्लड प्रेशर हो जाएगा, ठीक है। ओवरवेट और हैविंग ओबेसिटी जो होती है also raise the risk of the heart disease, और ब्लड प्रेशर के साथ साथ फिर क्या होता है हार्ट की डिजीज़ भी हो जाती है। तो इससे क्या होगा, हाई क्यों होगा ये, इससे रिस्क होगा, जैसे कि हाँ जो हमारी आर्टरीज, जो हमारी वेन होती है, ये जो हमारी ब्लड वेसल्स होती है आर्टरीज, उसमें क्या होगा हाई कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट हो जाएगा, ठीक है। अब लो पोटेशियम का लेवल होने से भी ये रिस्क फैक्टर होता है। लो पोटेशियम जो सॉरी जो ये पोटेशियम का जो होता है वो हमारा हेल्प क्या करता है, पोटेशियम वो हेल्प करता है, हमारा बैलेंस बनाता है हमारे सॉल्ट को हमारी बॉडी में, ठीक है। जो भी सोडियम होता है हमारी बॉडी में, उस जो हमारी बॉडी सेल्स होती है उसमें उसको क्या करता है, पोटेशियम बैलेंस बना के रखता है, ठीक है। तो जो प्रॉपर बैलेंस होता है पोटेशियम, ये जो पोटेशियम का, वो एक हमारे बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हमारे गुड हार्ट व हेल्थ के लिए, यानी कि हमारा जो हार्ट है वो हेल्दी रहे उसके लिए पोटेशियम का लेवल हमारी बॉडी में नॉर्मल होना चाहिए। तो लो पोटेशियम जो लेवल होता है उससे भी क्या होता है, लैक ऑफ पोटेशियम भी जो होता है अगर हम डाइट में लेते हैं, या फिर कुछ हेल्थ कंडीशन ऐसी होती है हमारी जिसकी वजह से ये कम हो जाता है, जैसे डिहाइड्रेशन भी हो सकता है या हम अपनी डाइट में भी कम ले रहे हैं तो पोटेशियम का लेवल भी कम हो जाएगा, जिसकी वजह से भी high blood pressure cause होता है। और वो क्यों कॉज होता है वो मैंने यहाँ पे आपको बता दिया। ड्रिंकिंग टू मच अल्कोहल, वो उसके वजह से भी क्या होता है, पार्टिकुलरली इन मैन वो होता है, वो डेवलप हो जाता है high blood pressure, ठीक है। और कुछ स्ट्रेस होता है जिसकी वजह से ये लीड करता है, आ, हमारा ब्लड प्रेशर जो होता है वो इंक्रीज हो जाता है हाई लेवल का अगर हम स्ट्रेस लेते हैं, ठीक है। स्ट्रेस रिलेटेड हैबिट्स जैसे कि ईटिंग मोर, हम उसमें क्या करते हैं, इसके वजह से जब स्ट्रेस होता है तो हमारी कुछ हैबिट्स हो जाती हैं। किसी की हैबिट्स होती है कि वो टेंशन में कुछ ज़्यादा खाना खा लेते हैं, ठीक है, टबैको लेने लगते हैं, ड्रिंक करने लगते हैं, अल्कोहल लेते हैं जैसे ना, तो वो क्या करेगा हमारे जो ब्लड प्रेशर है उसको वो बढ़ाने बढ़ाएगा, ठीक है। तो इसके लिए स्ट्रेस भी माना जाता है। और कुछ सर्टन क्रॉनिक कंडीशन होती है, जैसे कि किसी को किडनी डिजीज़ है, डायबिटीज़ है, स्लीप अपनिया है, यानी कि सोने में उसको डिस्टर्बेंस है, मतलब डिफ़िकल्टी होती है, ठीक है, ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो रही होती है, तो ये जो कंडीशन होती है ये high blood pressure को कॉज करती है। प्रेगनेंसी होती है, कुछ ऐसी प्रेगनेंसीज, मतलब प्रेगनेंसी तो नॉर्मल सबकी सेम ही होती है, कहने का मतलब ये है जो कुछ प्रेगनेंसीज भी ऐसी होती है, मतलब कुछ लेडीज़ होती हैं जिन कुछ लेडीज़ में जो प्रेगनेंसी होती है, समटाइम जो प्रेगनेंसी होती है वो क्या करती है, high blood pressure को कॉज करती है, ठीक है। हाई उसमें क्योंकि हार्मोनल चेंज होते हैं ना, तो इसलिए ये ऐसा कॉज हो सकता है, ब्लड प्रेशर रिस्क हो सकता है उनको भी। और high blood pressure जो होता है मोस्ट कॉमन होता है इन अडल्ट में, बट जो किड्स होते हैं वो भी इसके लिए क्या होते हैं, उनमें भी can can have high blood pressure too, उनमें भी क्या हो सकता है, high blood pressure हो सकता है, जैसे कि हमने अभी कॉजेज़ में भी देखा था। High blood pressure जो होता है इन चिल्ड्रन में जो होता है वो प्रॉब्लम करता है किडनी और हार्ट में, ठीक है, अगर उनमें होता है तो, ठीक है। But for a growing number of kid high blood pressure is due to lifestyle habit such as the unhealthy diet और लैक ऑफ एक्सरसाइज। इसके वजह से भी ये होता है, क्योंकि आजकल जो होते हैं बच्चों में कोई भी एक्सरसाइज नहीं हो पाती है, उनमें ज़्यादा बर्डन तो पढ़ाई का है, तो हर समय पढ़ते रहते हैं, तो फिजिकल उनका कम हो जाता है, जिसकी वजह से उनकी एक्सरसाइज भी नहीं हो पाती है और अनहेल्दी डाइट रहती है, यानी कि हमेशा वो पिज़्ज़ा पिज़्ज़ा हो गया, बर्गर हो गया, इस तरीके की जो चीज़ें होती हैं वो लेते हैं, जिससे कि उनका ओबेसिटी इंक्रीज होती है और ब्लड प्रेशर भी इंक्रीज होता है। अब इसके कॉम्प्लिकेशन देखें तो ज़्यादा जो ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो गया तो उसमें क्या होगी, जो एक्सेसिव प्रेशर पड़ता है आर्टरी वॉल में, ठीक है, जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, ठीक है। उससे क्या होगा, हमारी जो वेसल्स होती है वो डैमेज हो जाती है, जो ब्लड वेसल्स भी डैमेज होगी और साथ साथ हमारे जो बॉडी ऑर्गन भी हो सकता है वो डैमेज हो जाए या काम करना उसका मतलब डिस्टर्ब हो जाए, ठीक है। तो high blood pressure जो होता है वो And the longer it goes uncontrol ठीक है, अगर जब high blood pressure जो होता है, बहुत टाइम से उसको uncontrol blood high blood pressure है तो वो गेट ज़्यादा चांसेस हैं वो डैमेज करने का। हमारे जो ऑर्गन होते हैं ब्लड वेसल्स होते हैं, उनको वो ज़्यादा डैमेज करेगा जो अनकंट्रोल ब्लड प्रेशर है और बहुत टाइम से वो हमारे बॉडी में चल रहा है और कोई सिम्टम उसमें नहीं देखने को मिल रहे हैं, इसलिए। तो uncontrol high blood pressure can lead common complication जो जटिलता है जैसे मैंने बोला था, उसमें क्या क्या हो सकता है? हार्ट अटैक हो सकता है, स्ट्रोक हो सकता है, ठीक है, स्ट्रोक हो सकता है। और इसमें क्या होगा, हार्ट अटैक में क्या होगा कि जो हमारी जो हार्डनिंग हो जाती है और थिकनिंग हो जाती है हमारी आर्टरीज जो होती हैं, ब्लड वेसल्स जो होती है हमारी क्या हो जाती है, बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाती हैं और बहुत ज़्यादा थिक हो जाती है, जिसकी वजह से यानी कि थिक कैसे होती है, वो उसमें क्या होता है, वो प्लेक जमता रहता है और वो क्या हो जाती है, मोटी होती चली जाएंगी, तो उसके जो ओपनिंग होती है वो छोटी होती जाती है, नैरो होती चली जाती है, ठीक है। Due to high blood pressure other factor lead to heart attack and stroke और अदर कॉम्प्लिकेशन। अब हार्ट में भी ठीक से ब्लड जो होता है वो आ, मतलब वहाँ पे ब्लड पंप करने का जो काम है वो जो होता है डिस्टर्ब हो जाता है और स्ट्रोक भी हो जाता है, मतलब ब्रेन में हमारा ब्लड प्रेशर सॉरी ब्लड नहीं पहुंच पाता सफिशिएंट, वहाँ की जो आर्टरीज़ हैं वो नैरो हो जाती हैं, तो अदर कॉम्प्लिकेशन भी इससे हो सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देख लीजिए ये नॉर्मल नॉर्मल वेसल्स है, आर्टरीज़ देखिए ये ये नॉर्मल है, इतनी बड़ी चौड़ी है ना, इसमें आराम से ब्लड जो होता है वो क्या होता है, पास हो रहा होता है। और एक अब यहाँ पे देखिए जो ब्लड वेसल्स है ये डैमेज हो गई, ये देखिए इतनी इतनी पतला हो गया, ये जो लाइटिश पिंक कलर है ये इतना पतला हो गया, नैरो हो गया, तो यहाँ पर इतना ही ब्लड सप्लाई हो पा रहा है, ठीक है, क्योंकि ये जो होती है क्या हो जाती है, आर्टरी की जो वॉल होती है ना, ये क्या हो गई, थिक हो गई है, तो इसके वजह से ये जो ओपनिंग होती है पतली हो जाती है, ठीक है। तो जिससे वजह से क्या होगा, जो ब्लड वेसल्स होता है, ब्लड होता है वो ठीक से नहीं हो पाता है, स्टिफ हो जाता है ब्लड ब्लड ये जो ब्लड वेसल्स होती हैं हमारी स्टिफ हो जाती हैं। अब देखिए इससे स्ट्रोक हो रहा, ब्लड यहाँ पे जो हार्ट होता है वो ठीक से यहाँ पे भी पंप नहीं हो पा रहा, हार्ट ब्लड वहाँ नहीं पहुँच पा रहा ऑक्सीजन, तो किसी भी बॉडी के मतलब हमारे ब्रेन के किसी भी पार्ट में जहाँ पे ब्लड सप्लाई नहीं पहुंच पाएगा प्रॉपरली तो ऑक्सीजन भी कम पहुंचेगा, तो वहाँ पे भी स्ट्रोक होने के चांसेस हैं। हार्ट अटैक हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे को ब्लड जो सप्लाई है उसमें भी प्रॉब्लम आ गई, अल्टर्ड हो गई है, ठीक है। इस तरीके की जब आर्टरी होगी तो ब्लड में ज़्यादा, हार्ट में भी प्रेशर पड़ रहा है। किडनी डैमेज हो जाएगी क्योंकि किडनी में भी ब्लड सप्लाई ठीक से नहीं पहुँच पा रही, क्योंकि यहाँ की भी जो ब्लड वेसल्स हैं वो नैरो हो जाती हैं, ठीक है। आपका एन्यूरिज्म, इसके कॉम्प्लिकेशन में एक होता है एन्यूरिज्म। इसमें भी क्या होता है, जो इंक्रीज ब्लड वेसल्स की वजह से क्या हो सकता है, ब्लड वेसल्स जो होती की जो ब्लड वेसल्स होती हैं, जो वॉल होती है वो वीक हो जाती हैं और बल्ज हो जाती हैं, इनकी फूल जाती हैं, ठीक है, जिसमें कि जो होता है एन्यूरिज्म फॉर्म हो जाता है और वो जो होती कभी कभी वो रप्चर भी हो जाता है बहुत ज़्यादा, अगर वो इस तरीके से जो उसमें बल्ज हो जाती है, बल्जिंग जैसे कि फूलना जिसे बोलते हैं, ठीक है। इट इस ये जो होती है लाइफ थ्रेटनिंग होता है, यानी कि एक खतरनाक हमारे डेंजर हो जाता है, इमरजेंसी हो जाती है, मतलब लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन है ये वाली एन्यूरिज्म, ठीक है। फिर है हार्ट फेलियर। इसमें भी क्या होता है कि जब high blood pressure होगा तो जो हार्ट होता है वो क्या होगा, उसमें वर्क उसको हार्ड करना पड़ेगा, यानी कि जब वो पंप करेगा ब्लड को आर्टरीज में तो उसको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है, जिसमें क्या लगेगा, उसका स्ट्रेन होगा, उसको बहुत ज़्यादा स्ट्रेन लगेगा। तो ये जो कॉज करेगा क्या, wall of the heart pumping chamber to thick. अब ये क्यों हो रहा था, क्योंकि जो हार्ट की जो जो चैम्बर है, जो चैम्बर होते हैं जो कि ब्लड को क्या करते हैं, पंप करते हैं, वो क्या हो जाते हैं, थिक हो जाते हैं, जिस कंडीशन इसको बोलते हैं वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी, जिसको कि वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी बोलते हैं। इवेंचुअली जो हार्ट होता है वो बिल्कुल भी पंप नहीं कर पाएगा अच्छी से हार्ट को, वो सॉरी हार्ट जो होता है वो ब्लड को क्या नहीं कर पाएगा, इनफ नहीं, जो हमारी बॉडी की जितनी भी डिमांड है उतनी डिमांड के अनुसार वो क्या नहीं कर पाता, ब्लड को पंप नहीं कर पाता है, जिसके वजह से जो होता है वो हार्ट फेल हो जाता है। माना कि जो हमारा हार्ट है वो क्या है, एक पावर सप्लाई है, ठीक है, वो हमारा जो है वाटर सप्लाई हो रही है, जैसे वाटर की सिर्फ मेन पावर सप्लाई से होती है ना, अगर वहाँ पे जो आपकी जो मेन जो मोटी वाली जो हमारी जो वेन जो पाइप लगी होती है घर घरों में जो ब्लड जो पानी को पहुँचाती है, अगर उनमें कुछ ब्लॉकेज आ जाता है, अगर वो ब्रेक हो जाती है या वहाँ पे कुछ कूड़ा कचरा जम जाता है, तो क्या होगा, वो पंप में ज़्यादा असर पड़ेगा, क्योंकि वहाँ से वो ईजीली नहीं पास हो रहा है और हार्ट जो पंप होता है वो वहाँ पे पानी नहीं पास होगा और वो क्या होगा, हार्ट जो ये पंप होता है उसमें ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा उनको पहुँचाने के लिए। तो सेम लाइक यहाँ भी यही हो रहा है कि जो हार्ट होता है उसमें ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा है, उसकी जो पंपिंग होती है, जो पंपिंग चैम्बर होते हैं उसमें ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा है हार्ट के, तो उसकी वॉल जो होती है थिक हो जाती है, जिसकी वजह से इसको बोलते हैं वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी, ठीक है। और फिर एक टाइम ऐसा आता है जब वो हार्ट जो होता है हमारी बॉडी के डिमांड के अनुसार क्या नहीं कर पाता, ब्लड को पंप नहीं कर पाता, पूरी तरीके से नहीं भेज पा रहा, जिससे कि हार्ट का क्या हो जाता है, फेल हो जाता है वो, ठीक है। किडनी प्रॉब्लम होती है, जिसके वजह से जो ब्लड वेसल्स होती है वो किडनी की थिक हो जाती है, बिकम नैरो भी हो जाती है, वीक हो जाती है वहाँ की, तो उससे क्या होगा, किडनी डैमेज होने के चांसेस होते हैं, किडनी में प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं हो पाती, तो वो नेचुरली किडनी का काम होता है फिल्टर करना ब्लड को। अब वहाँ पे जब कुछ फिल्टर करने के लिए है ही नहीं, वो पहुँच ही नहीं पा रहा है, तो किडनी को भी क्या नहीं मिलेगी, ऑक्सीजन सप्लाई नहीं होगी ठीक से, तो वहाँ के टिश्यू क्या होने लगेंगे, डेड होने लगेंगे और किडनी भी डैमेज हो जाएगी। आई प्रॉब्लम हो सकती है अगर ब्लड प्रेशर जो होता है ज़्यादा हो जाता है, तो जिसकी वजह से क्या होगा, वो वहाँ वो जो वहाँ आई की जो आई साइड में जो ब्लड सप्लाई हो रही है उसकी जो आर्टरीज होती है वो थिक हो जाएगी और पतली, थिक का मतलब जैसे मैंने डायग्राम में दिखाया था आपको, उसकी जो वॉल होती है वो थिक हो जाएगी, नैरो हो जाती है ओपनिंग उसकी, और उससे क्या होगा, वो थिकनेस से क्या होगी, वो टॉर्न भी हो जाएगी, ठीक है, फट भी सकती हैं, जिससे कि क्या होगा, आर्टरीज जो आई जो होता है वो हमारी जो आई होती है वो ठीक से विज़न नहीं कर पाती, यानी कि वहाँ का आई का जो विज़न होता है वो लॉस हो जाता है। तो आई की जो ब्लड वेसल्स जो होती है फट भी सकती है, नैरो हो जाती हैं, थिक हो जाती हैं, जिसकी वजह से आई का विज़न में भी मतलब देखने की जो क्षमता होती है वो कम हो जाएगी, ठीक है। और जो मेटाबॉलिक सिंड्रोम भी इससे एक कॉम्प्लिकेशन होता है, यानी कि एक, एक जटिलता ये भी है। इससे क्या होगा इसमें कि जो group of disorder of the body's metabolism, जो बॉडी की जो बॉडी का जो मेटाबॉलिज्म प्रोसेस होता है, मेटाबॉलिज्म करने की जो ताकत होती है वो क्या हो जाती है, उसमें डिस्टर्बेंस हो जाता है, ठीक है। वो उसमें क्या होगा कि जो शुगर का जो ब्रेकडाउन होता है वो इरेगुलर हो जाता है, यानी कि जो इस तरीके से एक रेगुलर फॉर्म में काम चलता रहता है वो सब नहीं हो नहीं हो पाएगा, जो उसका जो ब्रेकडाउन होता है वो इरेगुलर हो जाता है, ठीक है, जिसको कि ग्लूकोज बोलते हैं इस शुगर को, है ना। तो उससे क्या होगा, द सिंड्रोम इंक्लूड इंक्रीज, अब ये देखो जमा होता गया, इरेगुलर ब्रेकडाउन हुआ शुगर का, तो ये जो सिंड्रोम होता है इसके इसमें क्या आएगा कि जो वेस्ट साइज होता है जिसमें ये ये वाली प्रॉब्लम होती है मेटाबॉलिक सिंड्रोम की, वेस्ट साइड उनका इंक्रीज हो जाएगा, कमर कमर का साइज बढ़ जाएगा और उसका जो ट्राइग्लाइसराइड होता है वो बढ़ जाएगा, ठीक है, हाई हो जाएगा। और जो डिक्रीज हो जाएगा, यानी कि जो गुड मतलब जो गुड फैट है, यानी कि कोलेस्ट्रॉल जो गुड वाला है वो कम कम हो जाएगा, डिक्रीज हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन जो होता है वो कम हो जाएगा। और कोलेस्ट्रॉल जो होता है हाई ज़्यादा हो जाएगा, कोलेस्ट्रॉल हो गया, high blood pressure हो गया और हाई ब्लड शुगर हो गया, जो वो जो होता है वो बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो इस कंडीशन से क्या होगा, डायबिटीज़ डेवलप होगी, हार्ट डिजीज़ डेवलप होगी और स्ट्रोक डेवलप होगा। तो ये तो हो गया मेटाबॉलिक सिंड्रोम। ये मैंने जो है जो इससे पहले की जो हमने इस चैनल में डाला था ना, जो यूरिक एसिड की प्रॉब्लम देखने को मिल रही है और जो एचडीएल और एचडीएल और ये एलडीएल, ये भी मैंने इस पर डाल रखा है, तो आप उससे भी देख सकते हैं डिटेल में अगर देखना है तो। Changing with memory and understanding, इसमें भी इससे फ़र्क पड़ता है। ये भी एक कॉम्प्लिकेशन है कि अगर high blood pressure है तो हमारी जो मेमोरी है वो भी अल्टर्ड हो जाती है और हमारी अंडरस्टैंडिंग यानी कि जो हमारी याद करने की जो ताकत होती है वो भी कम हो जाती है, उस वो भी अफेक्टेड होती है। जो हमारी एबिलिटी होती है थिंक करने की, सोचने समझने की शक्ति होती है वो भी अफेक्टेड हो जाती है, उसमें भी असर पड़ता है मेमोरी में हमारी, और लर्न करने की भी ताकत हमारी कम हो जाती है, ठीक है। तो ये और डिमेंशिया भी हो जाता है। डिमेंशिया में कैसे होगा वो कि जो नैरो और ब्लॉकेज जो आर्टरीज होती है वो क्या करती है, ब्लड फ्लो को ब्रेन में पहुंचाने में कम कर देती है, जैसे मैंने आपको बताया था डायग्राम में, जैसे ये है। अब ये यहाँ से ब्लड जो होता है पंप हो रहा ब्रेन के लिए, लेकिन यहाँ पे बीच में कुछ ऐसे बहुत कुछ जमा हो गया तो ये क्या हो जाएगी, नैरो हो जाएगी, तो यहाँ से ब्लड सप्लाई नहीं पहुँच पाएगा ठीक से, तो स्ट्रोक हो जाएगा, है ना। तो और अगर आई में नहीं पहुँच पाया तो ब्लड विजन हो जाएगा, मतलब आई विजन लॉस हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये वाली सारी प्रॉब्लम इससे ब्लड प्रेशर से बहुत कुछ ज़्यादा हमारे बॉडी में अफेक्टेड हो जाती हैं, हमारे जो मेजर ऑर्गन होते हैं, ठीक है।
तो जो ब्लड फ्लो हो जाता है ब्रेन में वो कम हो जाएगा, ठीक है, लिमिट हो जाएगा। इसके वजह से क्या होगा, जो सर्टन टाइप ऑफ डिमेंशिया हो जाएगा, जिसमें कि जिसको कि वस्कुलर डिमेंशिया भी बोलते हैं। कुछ टाइप का डिमेंशिया हो जाता है जिसको वस्कुलर डिमेंशिया बोलते हैं, जिसमें हमारी मेमोरी का मेमोरी में असर पड़ता है, ठीक है। A stroke can interrupt blood flow to the brain, और स्ट्रोक में जो होता है ब्लड फ्लो जो होता है वो ठीक से नहीं पहुंच पाता ब्रेन में, जिसको कि वस्कुलर डिमेंशिया भी कहते हैं। इसकी वजह से ये डिमेंशिया कॉज हो जाता है, ठीक है। अब देखिए डायग्नोसिस में ये इतने सारे डायग्नोसिस लिखे हैं जिसको आप देख सकते हैं। अगर मैं एक एक करके पढ़ूंगी तो बहुत ज़्यादा लेंदी वीडियो हो जाएगा। तो ये सारे डायग्नोसिस इसमें कराने होते हैं। डायग्नोसिस का मतलब है कि बीपी, मतलब अपने बीपी को चेक कराने के लिए डॉक्टर जो है आपके इतने सारे कुछ डायग्नोसिस करा सकते हैं। और कुछ इसमें हम ओवरव्यू कर लेते हैं कि डायग्नोसिस करने के लिए क्या होता है कि high blood pressure को जो आपके डॉक्टर होते हैं वो एग्जामिन करेंगे, आपसे कुछ क्वेश्चन पूछेंगे, आपकी मेडिकल हिस्ट्री लेंगे, आपके और आपसे high blood pressure से रिलेटेड आपसे सिम्टम पूछेंगे कि क्या क्या आपको हो रहा है। सिम्टम मतलब लक्षण जो हमने देखे थे आगे थ्रू the pick, तो उस वो भी आपसे पूछेंगे, तो उससे वो आइडिया लगाएंगे कि आपको ब्लड प्रेशर ज़्यादा है। और फिर उससे क्या करेंगे, आपके हार्ट की जो साउंड होती है उसको भी सुनेंगे, <coughs> excuse me, with the help of stethoscope. तो स्टेथोस्कोप एक डिवाइस होता है जो कि जिसको हिंदी में आला भी आपने सुना होगा, उससे क्या करता है वो हार्ट की साउंड को सुनते हैं, ठीक है, हार्ट की जो बीट होती है उसको वो सुनते हैं, जिससे उन्हें पता चलता है कि हाँ उसका जो पंपिंग है वो कैसा हो रहा है। तो ब्लड प्रेशर का भी आइडिया उन्हें हो जाता है। और ब्लड प्रेशर को चेक करने के लिए क्या होता है, यूजिंग करते हैं, मतलब कफ को यूज़ करते हैं, ठीक है, जो कि आपने देखा होगा हाथ में उसको आ, प्लेस करते हैं, यानी कि जो आर्म होता है उसके चारों तरफ उसको बांधते हैं। और ये एक मतलब ये इंपॉर्टेंट है कि जो कफ का जो साइज़ होता है वो फिट होना चाहिए, ये कफ होता है वो अच्छे से फिट होना चाहिए, लूज़ नहीं होना चाहिए। अगर ये बहुत ज़्यादा बड़ा है या ये बहुत ज़्यादा छोटा है कफ, तो क्या होगा कि जो ब्लड प्रेशर की जो रीडिंग होती है, यानी कि जो मेजरमेंट होता है उसकी जो रीडिंग होती है उसमें वेरिएशन आ सकते हैं, यानी कि वो एकदम नहीं है कि एक्यूरेट मिलेगा आपको, ठीक है। तो कफ जो होता है वो इन्फ्लेट करने, यानी कि जब उसको फुलाते हैं कफ को, उसमें एयर फिल करते हैं ना पंप के थ्रू, जो कि हमारे हैंड में जो छोटा पंप होता है, स्मॉल हैंड पंप जिसे बोलते हैं, उसके थ्रू जब उसको हम क्या करते हैं, कफ में एयर फिल करते हैं, उसको इन्फ्लेट इन्फ्लेटेड बोलते हैं ना, इन्फ्लेट कर रहे हैं उसको हम, मतलब फुला रहे हैं तो उस मशीन से, ठीक है। तो उसके तब ये एक मेथड होता है लेने का, तो वो भी क्या होना चाहिए, प्रॉपर होना चाहिए, यूज़ भी प्रॉपर होना चाहिए, ठीक है। तो जो फर्स्ट टाइम अगर जब फर्स्ट टाइम ब्लड प्रेशर लेते हैं तो उसमें क्या होना चाहिए, उसको दोनों आर्म से लेना चाहिए ब्लड प्रेशर को, और फिर उसमें देखना चाहिए कि कौन से आर्म में कितना मिला है, क्या डिफरेंसेस है, दोनों में कितना अंतर है। तो जिसमें ज़्यादा ब्लड प्रेशर है, रीडिंग मिल रही है, उसी आर्म को फिर यूज़ करना चाहिए, ठीक है। तो ब्लड प्रेशर का जो मेजरमेंट होता है उसको एम एम एच जी में करते हैं, जिसको मिलीमीटर ऑफ मरकरी बोलते हैं। और ब्लड प्रेशर की रीडिंग जो होती है दो नंबर में करते हैं, टॉप नंबर को सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर बोलते हैं, बॉटम नंबर को डायस्टोलिक प्रेशर ब्लड प्रेशर बोलते हैं। और जो सिस्टोलिक प्रेशर होता है वो उसकी फर्स्ट रीडिंग होती है, जैसे ये ये मशीन है तो जो फर्स्ट रीडिंग होती है वो सिस्टोलिक होगी, और जब नीचे वाली जो रीडिंग होती है वो डायस्टोलिक होगी, बॉटम वाली, ठीक है। तो जो फर्स्ट अपर वाली जो रीडिंग होती है प्रेशर के उसको आर्टरीज के उसको बोलते हैं सिस्टोलिक प्रेशर, ठीक है। जो कि हाँ, जब हार्ट बीट करता है ना तो वो वाला जैसे ही उसने बीट करा तो आपको एक साउंड सुनाई देगी, स्टेथोस्कोप से आप सुनते हैं जो जब प्रेशर इंक्रीज करते हैं तो उसको बोलते हैं सिस्टोलिक प्रेशर। और जो बॉटम वाला होता है सिस्टोलिक प्रेशर वो सेकंड लोअर होती है, यानी कि पूरी उसमें क्या होता है जो सेकंड लोअर यानी कि जब नीचे की जो ब्लीडिंग जो सॉरी जो लोअर जो साउंड होती है और जो बहुत कम साउंड आती है उसको उस नंबर को हम नोट कर लेते हैं। वो वो नंबर जो होता है वो होता है आर्टरीज़ के बिटवीन the heart beat. जब हमारी हार्ट बीट जो होती है वो बीट करती रहती है और जब वो बीट करने में बिल्कुल स्लो साउंड आती है तो वो होती है आपकी डायस्टोलिक, यानी कि उनके बीच के जो साउंड होती है उसी को डायस्टोलिक वाला बोलते हैं in between the heart beat, ठीक है। अब देखिए हार्ट बीट प्रेशर ये सॉरी high blood pressure जो होता है वो ब्लड प्रेशर की रीडिंग जो होती है वो अगर इक्वल और या उससे ग्रेटर है 130 है या उससे ज़्यादा है एम एम एच जी से तो वो हाइपरटेंशन की रेंज में आता है। और इसको high blood pressure usually based on average of two more reading, दो मोर रीडिंग इसमें करते हैं ऑन सेपरेट ओकेजन में, यानी कि एक ही रीडिंग में हम नहीं बोल सकते कि इसको हाइपरटेंशन है, इसको हम सेपरेट सेपरेट ओकेजन में इसकी रीडिंग करेंगे तो उससे पता चलेगा कि ये, और बार बार वो जब हाई आता है तभी हम उसको high blood pressure में हाइपरटेंशन उसको बोलते हैं, ठीक है। और जो हाई प्रेशर होता है वो according to high high is it is, ठीक है, ये कॉल्ड होता है स्टेजिंग पे। जब हम इसको जो जो ब्लड प्रेशर की जो हमने ग्रुप में इसको डिवाइड करते हैं इसको जानने के लिए कि वो ब्लड प्रेशर कौन से लेवल का है, कौन से स्टेज का, उसको स्टेजिंग बोलते हैं। तो ये हमें क्या करती है, गाइड करती है कि अब उसको कौन से नंबर का ट्रीटमेंट, किस तरीके का ट्रीटमेंट देना चाहिए, वो किस स्टेज में उसका ब्लड प्रेशर है, ठीक है। स्टेज वन में आता है टॉप नंबर 130 टू 139 होगा और बॉटम नंबर 80 टू 89 के बीच में होगा, यानी कि 90 के अराउंड होगा, ठीक है। और स्टेज टू में जो हाइपरटेंशन होगा टॉप नंबर 140 होगा या उसके इक्वल होगा या उससे ज़्यादा होगा, और बॉटम नंबर जो होगा 90 एम एम एच जी या उससे ज़्यादा होगा, ठीक है। ये अगर ऐसा रीडिंग आती है आपको सॉरी, तो आपको उसको सेकंड टू में स्टेज टू में रखना चाहिए, और अगर ऐसी रीडिंग आती है तो आपको स्टेज वन में आपको बोलना चाहिए, ठीक है। सम टाइम द बॉटम जो बॉटम ब्लड प्रेशर होता है उसकी नॉर्मल जो रीडिंग होती है वो less than eighty M M H G आती है, ठीक है। यानी कि जो जो बॉटम ब्लड प्रेशर होता है उसकी रीडिंग नॉर्मल आती है एटी एम एम जी तक का कभी कभी, बट जो टॉप नंबर होता है वो हाई होता है, ठीक है, 130 140 होगा, लेकिन नीचे जो होता है वो नॉर्मल होता है। तो इसको क्या बोलते हैं, आइसोलेटेड सिस्टोलिक हाइपरटेंशन बोलते हैं। अगर ऐसा मिल रहा है तो ये बहुत ज़्यादा लोगों में कॉमन होता है, तो इसको बोलते हैं आइसोलेटेड सिस्टोलिक हाइपरटेंशन। देखिए एक टाइप का हाइपरटेंशन तो यहाँ मिल गया आपको, ठीक। तो it's common type of high blood pressure people older than 65, ये जो होता है कॉमन होता है, जो कि ओल्डर सिक्सटी फाइव से ज़्यादा एज के होते हैं उनमें ये कॉमन होता है अकॉर्डिंग टू नेट। ओके, और टेस्ट जो होता है इसमें कुछ टेस्ट भी किए जाते हैं, रिकमेंड करता है डॉक्टर, जिसको कि आप क्या कर सकते हैं, ब्लड प्रेशर को डायग्नोज कर सकते हैं उसके लिए, ठीक है, उनका पता लगाने के लिए। फिर एक एम्बुलेटरी मॉनिटरिंग भी की जाती है ब्लड प्रेशर को चेक करने के लिए, जैसे इसके नाम से ही लग रहा है एम्बुलेट एम्बुलेटरी मॉनिटरिंग, जिसमें कि आप वॉकिंग करते समय और स्लीपिंग टाइम सबके समय में आप ब्लड प्रेशर को चेक, वो रीड होता रहता है, उसमें हमारा रिकॉर्ड होता रहता है। एक ऐसा डिवाइस होती है ब्लड प्रेशर की जो कि क्या करती है, ब्लड प्रेशर को रेगुलर जो होती है ओवर सिक्स या ट्वेंटी फोर आवर्स में रीडिंग के लिए छोड़ देते हैं उसको अप्लाई करके बॉडी में, ठीक है। तो ये होता है एम्बुलेटरी ब्लड प्रेशर जो होता है वो मॉनिटर करता रहता है उसको। ये एक डिवाइस होती है जिसको कि टेस्ट करने के लिए यूज़ करते हैं। ये डिवाइस जो होती है कभी ज़रूरी नहीं है कि मतलब ये अवेलेबल नहीं होती है ऑल मेडिकल सेंटर में, सभी जगह ये नहीं अवेलेबल होती है, ठीक है। तो ये जो एम्बुलेटरी ब्लड मॉनिटरिंग जो डिवाइस होती है ये क्या करती है, ब्लड प्रेशर को रीडिंग करती है और रिकॉर्ड करती रहती है, ठीक है, ओवर ट्वेंटी फोर आवर्स, मतलब ट्वेंटी फोर आवर्स के आवर्स के लिए अगर इसमें अप्लाई कर छोड़ देते हैं पेशेंट के कफ में, मतलब उसके हैंड में, आर्म में इसको कफ को अप्लाई करके और जो ब्लड जो डिवाइस होती है उसके बॉडी में उसको अटैच कर देते हैं, चाहे पॉकेट में उसको लगा लें, उसकी बॉडी में उसको अच्छी से प्लेस कर देते हैं। और ये क्या करता है, उसके काम करते समय भी ब्लड को रिकॉर्ड करता रहता है। तो इसको बोलते हैं एम्बुलेटरी मॉनिटरिंग। अगर पेशेंट हाइपरटेंसिव है तो उसको सोते समय भी रीडिंग ज़्यादा मिलेगी, रेस्ट के समय भी ज़्यादा मिलेगी, ठीक है। अच्छा, लैब टेक लैब टेस्ट भी करते हैं, यानी कि कुछ ब्लड टेस्ट और यूरिन टेस्ट भी इसको चेक करने के लिए किया जाता है कि वो आप उसकी कौन सी ऐसी कंडीशन है जिसकी वजह से ये high blood pressure कॉज हो रहा है। जैसे कि फॉर एग्जांपल इसमें चेक किया जाएगा कोलेस्ट्रॉल का लेवल चेक किया जाएगा, ब्लड शुगर का लेवल चेक किया जाएगा, एंड इसमें जो होता है kidney, liver and thyroid function भी इसमें चेक किया जाता है, जिससे कि पता चलता है कि ब्लड प्रेशर में भी कोई ना कोई के वजह से ये सब कॉज हो सकता है। फिर इकोकार्डियोग्राम भी इसमें किया जाता है, जो कि नॉन इन्वेसिव एग्जाम मतलब है, इसमें कोई भी कटवट नहीं लगता है, इसको भी यूज़ किया जाता है। इसमें क्या किया जाता है, जो साउंड वेव्स होती हैं इकोकार्डियोग्राम में, वो साउंड वेव्स क्या की जाती है, क्रिएट की जाती है, जिससे कि डिटेल इमेजिंग ली जाती है हार्ट बीट की, ठीक है। हार्ट की जो बीट्स होती हैं उसकी इमेजिंग जो होती हैं इन साउंड वेव्स के अकॉर्डिंग वो रिकॉर्ड होती चली जाती हैं, ठीक है। तो इससे पता चल जाता है कि जो ब्लड है वो कितना मूव कर पा रहा है थ्रू द हार्ट, यानी कि हार्ट से कितना मूव कर रहा है, और आर्टरीज की वो जो हार्ट की जो वॉल होती है उससे कितना वो बाहर आ पा रहा है उस हर बीट में। तो ये इससे साउंड वेव जो होती है उसको मेज़र करती रहती है, मतलब वो रिकॉर्ड करती रहती है। फिर है ईसीजी और ईकेजी, यानी कि इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम जो होता है वो भी एक क्विक है, मतलब इससे जल्दी पता चल जाएगा, और ये पेनलेस है, कोई पेन नहीं होता इसमें भी। हार्ट, इसमें क्या किया जाता है कि ये हार्ट की इलेक्ट्री जो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी होती है उसको मेज़र करते हैं इसमें, ठीक है, जिससे कि ब्लड प्रेशर का भी पता चल जाता है। ये क्या होता है इसमें, ये कैसे it can tell how fast और how slow the heart rate beating. इसमें ये देखा जाता है कि जो हार्ट रेट है हमारी वो कितनी ज़्यादा फास्ट है और कितनी कम है, यानी कि नॉर्मल है कि नहीं है, ये ईकेजी से पता चल जाता है, ठीक है, ईसीजी से। और ड्यूरिंग ईसीजी जो होता है इसमें क्या किया जाता है, जो इलेक्ट्रोड होते हैं यानी कि जो ये सेंसर्स होते हैं इसको इलेक्ट्रोड कहते हैं, ये क्या करते हैं, ये जो हार्ट की जो बीट्स होती हैं उसको ये रिकॉर्ड करते हैं। तो इनको क्या किया जाता है, इलेक्ट्रोड को अटैच किया जाता है चेस्ट पे और इसके लेग्स पे और आर्म्स पे इसको अटैच किया जाता है, ये जो वायर होती है, ठीक है। तो ये जो वायर होती है कनेक्ट, इसमें कनेक्शन, ये सेंसर कनेक्शन रहता है इसमें, जो कि मशीन से कनेक्ट रहता है और ये प्रिंट आउट करता है डिस्प्ले पे, ठीक है। जैसे कि आपने देखा होगा ईसीजी करते समय जो प्रिंट आउट निकलता है उसमें हमारी जो हार्ट की जो रेट होती है वो रिकॉर्ड होती चली जाती है, उससे भी पता चल जाता है हमारा हार्ट कैसा काम कर रहा है, ठीक है। उसके बाद है taking your blood pressure at home. उसके अलावा जो आप कुछ ब्लड प्रेशर को अपने घर पे भी चेक कर सकते हैं रेगुलरली। ये जो हेल्थ जो डॉक्टर होते हैं वो बोलते हैं कि अपना रेगुलर करें, ये बेस्ट तरीका है अपने ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने का और देखने का। होम मॉनिटरिंग जो होता है वो गुड गुड वे है इसको ट्रैक करने का ब्लड प्रेशर को। ये अपने जो डॉक्टर होते हैं वो आपको रिकमेंड करवा सकते हैं, आप उससे पता कर सकते हैं, या फिर ये आपको मेडिकल स्टोर्स वगैरह में और मेडिसिन की उसमें आपको मिल सकता है, ठीक है। तो नोइंग ये जो होता है योर हेल्थ केयर प्रोवाइडर जो होते हैं, know if your medicine is working और if condition is getting worse, इससे आपका पता चल सकता है। अगर आप घर में ले रहे हैं तो आपसे ये पता लगा सकते हैं डॉक्टर की कुछ मेडिकेशन की वजह से हुआ है या कुछ ऐसी कंडीशन है जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर ये हाई हो रहा है। तो ब्लड प्रेशर जो होता है मॉनिटर करने के लिए जो होता है आप एक लोकल स्टोर या फार्मेसी से भी करवा सकते हैं, और ये जो ब्लड प्रेशर की मशीन है वो यहाँ पर भी अवेलेबल हो जाती है, तो ठीक है। अब फोर्स जो ये रिलायबल ब्लड प्रेशर होता है इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो इसको मेज़रमेंट करने के लिए जो अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन के अनुसार क्या किया, क्या बताया गया है कि इसको मॉनिटर करने के लिए जो कफ होता है उसको अराउंड अपर आर्म में क्या करना होता है, बांधना होता है, ठीक है। और अगर वो अवेलेबल है डिवाइस आपके पास तो, और उस डिवाइस से क्या करना होगा, ब्लड प्रेशर को मेज़र करना होगा। उसमें आर्म के चारों ओर बांध के या आर्म में ही से ही मेज़र करें, रिस्ट और फिंगर से उन्होंने रिकमेंड नहीं किया गया है। उनके अनुसार क्या है कि ये रिलायबल रिजल्ट को प्रोवाइड नहीं करते हैं, ठीक है, अगर आपने आर्म से, सॉरी रिस्ट से और फिंगर से उसको चेक किया है तो, ठीक है। इसको कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं आप, लेंदी हेल्दी lifestyle को चूज़ करके आप इसको प्रिवेंट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे अवॉइड आप ड्रिंकिंग जो अल्कोहल है उसको कम ना करें या कम कर दें, और जो फ्रूट और वेजिटेबल्स हैं उसको आप क्या करें, लें, जिसमें से कि जो फ्रूट और वेजिटेबल के अलावा आप उसमें से जो शुगरी ड्रिंक्स हैं यानी कि शुगर वाले जो ड्रिंक है उसको ना लें। और आपको क्या करना चाहिए, जो कुछ एडिट करते हैं सॉल्ट अपने खाने में दोबारा से डालते हैं उसको नहीं नहीं डालना चाहिए। जितना खाने में फूड में पड़ा है उतना ही आपको लेना चाहिए, ठीक है। और आपको रोज़ तीस मिनट तक का वॉक करना चाहिए, डेली वॉकिंग करनी चाहिए और स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए, ठीक है। तो ये तो आप उसको प्रिवेंट कर सकते हैं। तो ट्रीटमेंट यहाँ पे आप है कि।
अपनी lifestyle को चेंज करके और अपने ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करके आप इसको चेक कर मतलब चेंज कर सकते हैं हाइपरटेंशन को। और आपका जो डॉक्टर रहता है वो आपको कुछ चेंज बताएगा lifestyle चेंज करने के लिए, जो कि इस तरीके से आप कर सकते हैं। जो आप हार्ट हेल्दी डाइट लेना चाहिए, जो हार्ट के लिए फ़ायदेमंद डाइट है उसको लेना चाहिए अपने फूड में, और इसमें सॉल्ट कम यूज़ करना चाहिए और रेगुलर फिजिकल एक्सरसाइज करनी चाहिए, जैसे वॉकिंग वगैरह करनी चाहिए, अकॉर्डिंग टू एज एक्सरसाइज आपको लेनी चाहिए और हेल्दी वेट आपको मेंटेन रखना चाहिए। लॉस अपना वेट को जो होता है अपना कम करना चाहिए अगर ज़्यादा है तो। लिमिटेड अल्कोहल यानी कि या तो स्टॉप कर दें और नहीं कर पा रहे तो बहुत ही लिमिट कर दें। और स्मोकिंग बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। सेवन टू नाइन आवर्स तक आपको कम से कम डेली स्लीप लेनी चाहिए, सोना चाहिए, रेस्ट भी बहुत ज़रूरी होती है। lifestyle को आप अगर कभी कभी क्या होता है कि जो lifestyle होती है उससे ये ट्रीट नहीं होता है high blood pressure, तो इनको क्या होता है कुछ मेडिकेशन की ज़रूरत पड़ती है इन सब lifestyle के साथ साथ, तो वो भी जो भी मेडिकेशन रिकमेंड की जाती है वो भी आपको ब्लड प्रेशर को कम करने में हेल्प करेगी, ठीक है। तो कॉमन जो ड्रग्स होती हैं वो इस तरीके की होती हैं। कॉमन हाइपरटेंसिव ड्रग डायूरेटिक्स होती है, beta blockers, calcium channel blocker, angiotensin converting होती हैं, एंजाइम इनहिबिटर्स हो जाते हैं जो होती हैं, जिसको कि ए सी ई आई भी आप बोल सकते हैं, एंजियोटेंसिव सेकेंड रिसेप्टर ब्लॉकर्स भी होती हैं। तो ये त, ये मेडिकेशन के आप नाम लिख सकते हैं। तो ये तो मैंने ट्रीटमेंट बता दिया। अब मेडिकेशन के बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी, जो कि ये मैंने तैयार किया हुआ है। बहुत ज़्यादा वीडियो लेंदी हो रहा है इसलिए मैं आपको यहाँ पे नहीं बताऊंगी। सेकंड पार्ट में हम इसको देखेंगे। देखिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपको देखना बहुत ज़रूरी है, तो इसको हम सेकंड पार्ट में आपको मैं बताऊँगी ताकि वीडियो लेंदी भी ना हो और आप इससे फ़ायदा उठा पाएँ। तो thank you guys for watching this video. Please do like, share, comment and subscribe this channel. Good bye, take care.